दोस्तों, आज हम सीखेंगे WhatsApp message notification से मैसेज करने वाले का नाम, डीपी और मैसेज में क्या लिखा है उसे हाइड कैसे करते हैं। जैसे कि आपको पता ही होगा, जब भी हमें WhatsApp पर कोई notification आता है तो जिसने हमें मैसेज किया है उसका नाम, डीपी और मैसेज में क्या लिखा है इस तरह से दिखाई देता है। अगर स्क्रीन पर लॉक लगा हुआ है, इसके बाद भी दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर नाम, डीपी और यहाँ पर जो मैसेज में लिखा हुआ है सारी चीजें दिखाई देती है। तो इसे हाइड कैसे करते हैं, मैं आपको तीन सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा। आप अपनी जरूरत के मुताबिक सेटिंग को सेट करने के बाद notification से मैसेज, डीपी और नेम को हाइड कर सकते हैं। तो बात करते हैं पहली सेटिंग की। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं सेलेक्टेड चैट को म्यूट करना, जैसे कि यहाँ पर समीर की चैट है, समीर अगर मुझे कोई भी मैसेज करे तो उसका मैसेज मुझे सुनाई ना दे, ना ही दिखाई दे। जब मैं WhatsApp को ओपन करूं तभी उसका मैसेज दिखाई दे। तो इस तरह से सेटिंग आप कर सकते हैं सेलेक्टेड बंदों के लिए, ठीक है। बाकी दूसरे बंदे आपको मैसेज करेंगे तो आपको notification सुनाई भी देगा और दिखाई भी देगा पॉपअप, ठीक है। तो यहां पर अगर आपको किसी भी चैट को म्यूट करना है, मान लीजिए आपका कोई खास दोस्त है उसके notification को आप छुपाना चाहते हैं तो छुपा सकते हैं, या फिर आपका कोई ऐसा दोस्त है जो आपको बार बार मैसेज करके परेशान करता है तो उसकी चैट को भी आप म्यूट कर सकते हैं। तो चैट म्यूट करने के लिए आपको उस चैट पर एक सेकंड के लिए इस तरह से दबाना है, सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको ऊपर में म्यूट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। यहां पर आपको म्यूट notification का एक पॉपअप दिखाई देगा। आप चैट को आठ घंटे के लिए, एक हफ्ते के लिए और हमेशा के लिए म्यूट कर सकते हैं। आप यहां पर सेट कीजिए और ओके पर क्लिक कीजिए, ठीक है। अब दोस्तों यहां पर अगर समीर मुझे मैसेज करेगा तो उसके मैसेज का notification मुझे सुनाई नहीं देगा, दिखाई नहीं देगा। जब मैं WhatsApp को ओपन करूंगा तभी उसका मैसेज मुझे दिखाई देगा, आप देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर कोई दूसरा बंदा मुझे मैसेज करता है तो उसके मैसेज मुझे आएंगे, notification भी दिखाई देगा और notification टोन भी सुनाई देगी, ठीक है। इस तरह से अगर आप चैट को म्यूट करना चाहते हैं तो अनम्यूट करना चाहते हैं तो अनम्यूट भी कर सकते हैं। दोबारा से आपको चैट को सेलेक्ट करना है, ऊपर यहां पर आपको अनम्यूट के आइकॉन पर क्लिक करना है तो चैट अनम्यूट हो जाएगी, ठीक है। तो ये थी हमारी पहली ट्रिक। अब बात करते हैं दूसरी ट्रिक की। आप चाहते हैं कि आपको notification आए लेकिन पॉपअप दिखाई ना दे, सिर्फ notification टोन सुनाई दे और मैसेज notification पैनल को ओपन करने के बाद दिखाई दे, तो ऐसी सेटिंग भी आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको WhatsApp पर एक सेकंड के लिए दबाना है। इस तरह से आप WhatsApp पर एक सेकंड के लिए दबाइए, यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप इन्फो, आपको इसे ओपन करना है। इसके बाद यहां पर आपको WhatsApp की सेटिंग देखने के लिए मिल जाएगी, मैनेज नोटिफिकेशंस, आपको इसे ओपन करना है। यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी बैनर, आपको इसे अनटिक कर देना है। ये टिक होगा तो अनटिक कर देना है, बस आपको इतनी सेटिंग करना है। अब इसके बाद अगर आपको कोई भी WhatsApp पर मैसेज करेगा तो notification टोन आपको सुनाई देगी, ठीक है, लेकिन आपको पॉपअप नहीं दिखाई देगा, किसने मैसेज किया है क्या किया है वो दिखाई नहीं देगा। जब आप notification पैनल को ओपन करेंगे तभी आपको यहां पर सारी चीजें दिखाई देंगी, ठीक है। ये हमारी दूसरी ट्रिक। अगर आप वापस से इसे अन, अनसेलेक्ट करना चाहते हैं, यानी कि आप चाहते हैं दोबारा से पॉपअप दिखाई दे, तो आप अब यहां पर आएंगे और बैनर को टिक कर देंगे और आपको अब मैसेज आएंगे तो आपको सारी चीजें दिखाई देगी पॉपअप में भी, ठीक है।
अब बात करते हैं हमारी जो इंपॉर्टेंट और तीसरी ट्रिक है इसके बारे में। आप चाहते हैं notification भी सुनाई दे, पॉपअप में दिखाई भी दे, लेकिन किसने मैसेज किया है उसका नाम, डीपी और मैसेज में क्या लिखा है वो दिखाई ना दे, तो ऐसी सेटिंग भी आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको WhatsApp को ओपन करना है, ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर प्राइवेसी पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट लॉक पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको फिंगरप्रिंट लॉक को ऑन करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट को वेरीफाई करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक सेटिंग मिलेगी, शो कंटेंट इन नोटिफिकेशंस। आपको सेटिंग को बंद कर देना है। ये सेटिंग बंद करने के बाद दोस्तों आप देख लीजिए आपको notification आएंगे, पॉपअप भी आएगा, लेकिन मैसेज किसने किया है उसका नाम, डीपी और मैसेज में क्या लिखा है वो आपको दिखाई नहीं देगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं लॉक करके दिखाता हूँ स्क्रीन, आप देख लीजिए लॉक स्क्रीन पर भी कुछ भी दिखाई नहीं देगा, सभी जो मैसेज है, सभी जो कंटेंट है वो हाइड हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। आपको दोबारा से अगर इसे ऑफ करना है तो आप, सॉरी, अगर आपको दोबारा से इसे ऑन करना है तो ऑन भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको सारी चीजें दिखाई देगी, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।